बहुत बहुत में जब रहे जाता है ऊके सद्टान हो ते नेक्स्ट आपिक इस ब्री इंपोर्टन और इस ओ अब ओ ओ अज़े ओ का मतलब यहां पर यूज़र को रिप्रेजर्ट के जाता है तो ऑप्शनल ओओ कुछ लोग इसको optional auth कहते हैं, कुछ लोग इसको role-based auth कहते हैं देखो, मैं इसकी uses पहले बताता हूँ, क्या-क्या होता है, क्यों होता है when we have token, but why we need this, वहाँ ओके अच्छा, देखी, so now assume, I have a project, मेरा एक पूरा repo है एक बहुत बड़ा repo है, मेरा बहुत APIs है जैसे कि आपने अभी REST APIs लिके, वैसे बहुत सारी APIs है एक एक application के, अब उसके अंदर दो पार्ट है एक admin है, role based एक admin है, और एक user है एक admin है, और एक user है ठीक है, admin and user जीशा, अब हुप project में बहुत है, admin will add the products user will buy the products admin, add products, add customer their report generation admin module, user module yes, अब issue ऐसा है कि यह दोनों में बहुत सारे common चीज़ है are you getting my point? यह दोनों में बहुत सारे common चीज़ है समझो, assume करो के view admin भी कर सकता है, user भी कर सकता है अब ऐसा है कि मुझे क्या करना है जो admin का view है उससे कुछ options देने मतलब admin view करके वहाँ पर delete भी कर सकता है extra but user सिर्फ view कर सकता है add to card कर सकता है common way में अगर आप shopping का लेंगे वह disabled रही है उसके लिए बाकी सारे options या तो दिखेंगे नहीं या तो disabled रहेंगे so this is called as role based authentication आपका JWT token है it is only for individual authentication अब हम application directory को authenticate कर रहे are you getting my point means आप जो authenticate करते थे जो आपने JWT token यूज किया वह authentication है यूजर के लिए that is for unauthorized user access के लिए अब हम यहाँ पे हर API को role specify करें that is nothing but a OAuth आप इसको कह सकते है role based authentication are you getting what is role based authentication के भाई अगर admin है तो यह x y z कर सकता है और user है तो यह स्रिप x or y कर सकता है z इसको allowed नहीं कुछ चीज़े इसके लिए disabled है और admin के लिए सारे चीज़े enabled है so in that case we use OAuth role based authentication यह OAuth OAuth तो यह OAuth तो यह करो यह काम आप कर सकते है यह काम आप नहीं कर सकते है अब जैसे के admin ने login किया इसको सारे option देने अगर user ने login किया तो उसको सारे option नहीं देने कुछ option disable करने या फिर दिखाने नहीं है तो अब assume करो assume अब आप क्या बोलोगे sir admin को login अलग रखो user को login अलग रखो यू आर means you are misusing the concept of object oriented आप क्या कर रहे हो आप क्या बोलोगे मुझे sir ऐसा क्यों कर रहे हो आप admin को अलग ही रख दो user को अलग ही रख दो इसका मतलब आप हर चीस duplicate करोगे getting my point मतलब समझो अभी A B C है A B C यह admin को allowed है समझो admin को all allowed है और user को स्रिफ E allowed अब अगर आप समझो के आपने क्या सोचा कि नहीं sir हम एक काम करते admin को operational अलग रखते और user के अलग है तो देखो आपकी यह 3 admin के हो गए और आपका यह 4 यूजर का हो गया मतलब आपने 3 operation को 4 में divide किया getting ना वैसा नहीं ना यह admin भी कर सकता है user भी कर सकता है अगर authentication नहीं रहेगा एक रखोगे तो फिर सबको एक रखना पड़ेगा getting my point मतलब कैसे आईसे थोड़े के decide करोगे के भाई अगर admin है तो यह file call user है तो यह file call ऐसे नहीं करोगे role based authentication का मतलब क्या आप सिर्फ features दोगे के हाँ यह API admin call कर सकता है means you are not your code will be not like this if user name dot equals admin then do this else do this ऐसे ही करोगे if else का संबंधी नहीं आना चाहिए सर देखो अभी for example attendance view करना है user can view only his attendance admin can view attendance of all तो वही तो लेकिन API हमारा एक ही रहेगा हम उसको pre-authorize हमारा annotation रहेगा हम उसको बताएंगे कि भाई और admin है तो यह कर सकता है तो अगर उसमे admin can view attendance of all 10 employees yes exactly but employee can view his only attendance तो उसको where condition अगर आप उनरे के सर्विस बनाएंगे आपके आपके कुछ service is mutual रहेंगे तो दो सर्विस करेंगे तो अब ही mutual भी है यह पर mutual के अंदर भी difference है ना हम उसको जो handle करेंगे हम उसको ifl से handle करेंगे कैसा करेंगे लेकिन हम पूरे APIs अलग नहीं लिकें मतलब आप जैसे बोल रहे हो के get attendance by user are you getting? मतलब user call करेगा get attendance by user where equal to particular वह स्टार रहेगा तो ऐसा हो गया कुछ functionality is common रहेंगे इसलिए आप कभी-कभी आपने देखा रहेगा के अगर आप admin panel पे जाते हो मतलब मुझे पता ने आप लोगा ने कभी code igniter बगेर देखा या नहीं उसमें अगर admin के पैनल पे directly enter कर जो ना तो you are not authorized to view this directory ऐसे आता है यह कभी देखा है मतलब अगर समझो कि आपको पूरी तरह से ब्लॉक करना है मतलब आप उदर जाहीं नहीं सकते so you are not authorized to access this directory एसे आता है permission अगर आप super user हो तो ही आप allow करो तो ऐसे भी यह होता है मतलब कैसे बढ़ रहा हूं में समझो आपका url ऐसे http colon double slash localhost समझो कुस्तो है and at या फिर something अब यहाँ पे आप क्या करते हो user यह समझो user के सारे API यहाँ पे getting अब यहाँ पे admin के API यह admin के API अगर मैं यह URL हीट करता हूं और यह admin दालता हूं अगर मैं हीट करूंगा ना तो direct you are not authorized to access this URL ऐसे आता है यह कब होता है जब वो लोग static IP use करते हैं so this is also through OAuth वो लोग क्या करते हैं IP filtering लगाते हैं OAuth में के यह IP admin access कर सकते otherwise no one can access the admin directly अभी normally कैसे होता है आप लग website बनाए हो college में बरबर कैसे बनाते हैं आप के यह दाल http colon double slash localhost 8080 slash login or something whatever अगर तुझे admin को जाना है तो उसका admin enter करना है या पिर कुछ लोग क्या करते हैं सेम login रखते हैं और सिर्फ compare करते हैं admin admin है को इधर जाना है ऐसे divert करते हैं लेकिन आप क्या कर रहे हो अगर pages को अगर उसने in case man in the middle attack होता है तो चेक कर सकते हैं अगर common रखते हो login के screen को man in the middle attack में क्या होगा कि बीच में से कोई user आएगा चेक करेगा कि header क्या जा रहे है पूरा inspect कर सकता है उसको man in the middle attack कर रहे तो in that case he can access the admin all the directories तो उसको completely block करते admin directory को आप access ही नहीं कर सकते तो वो filtering भी वह आद के दुरू होता है are you getting मतलब कि ऐसा मैं कुछ IPs को allow करूंगा कि यह URL open कर सकी और बाकिस सब लोगों को यह URL block ते अब अगर मैं मेरे machine से करता हूं समझो मैं admin हूं मैं access कर रहा हूं http colon 192.something.80 slash admin access होगा मुझे अब उमर्सर कर रहे है access तो नहीं होगा directly बोलेंगा not authorized it is machine dependent as well IP dependent भी है particular IPs को filter करो बोलो यह IP से आला होग बाकि कोई access नहीं कर से so this is all role based authentication is over so we are IP का चक्कर रहा हूं IRCTC के अंदर IRCTC के अंदर अभी है ना अगर मैंने यह phone से ticket book कर लिया तो दो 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 देगा मेरे में quota दो टिकेट बुक करने का तीसरा ticket अगर मैं यह ते आडी लेके बुक कर रहा पर इस phone से बुक कर रहा बुझा अगर मैंने यह phone से उस Wi-Fi से connection से करा अब यह phone छोड़ दे अब laptop से करेंगे अब laptop गोग है Wi-Fi सुरा ना आसे भी दिखाऊ अब एक रूम में अगर तुरे 15 laptop लगा तुरे 15 एजेंट बन गया 15 टिकेट फाड़ूंगा मैं वो मेन सर्वार से बुलेंगा दो बस तो यह सबसे पहला यूजर को यह करने दो यूजर को यह करने दो यूजर को यह मत करने दो उसके बाद में सेकुरिटी बेस्ट वान दी आई-पी फिल्टर है अचा लिगो Operations Operations Based on Role Okay For Example Admin Customer Okay Samjho Coordinator ऐसे यह Second से पहला यूजर Second इट प्रवाइड्स सेकुरिटी तू पर्टीकुलर डिरेक्ट्री अगर आपको पूरा पूरे स्ट्रॉंगली आपको ब्लॉक कर जेना यूजर को कि admin एक्सेस होगा ही नहीं तो आप यह की यूजर कर सकते सेकुरिटी तो सेकुरिटी तो पर्टीकुलर डिरेक्ट्री मतलब एक डिरेक्ट्री है जिसको तुम access देने वाले ही नहीं हो जहां पर admin के सारे API स्टोर है अच्छा तो अगर हम अब JWT token को प्लस OAuth को मिला लेते हैं इसका मतलब यह पूरा प्लस OAuth को मिला लेते हैं इसका मतलब ने पूरी तरह से अब्स्रेक्शन और सेकुरिटी प्रवाइड की अभी जैसे के जावा में बेस्ट वे टू आचिव अब्स्रेक्शन इस पैकेज जावा में सबसे बेस्ट वे अगर आप आप अब्स्रेक्शन करना चाहते है तो पैकेज वैसे स्प्रिंग बुट में OAuth and JWT token JWT token individual user को identify करेगा OAuth आपके role based user को यह करेगा मतलब कैसे आप group बना रहे हो admin users को यह कर सकते हो और normal users यह कर सकते means you are separating the users उनके roles को आप separate कर रहे Is this clear तो यह इसका use admin authentication आप कुछ लोग क्या करते हैं इसमें और ज्यादा security add करने के लिए OAuth with SSL करते है So बहुत सारे लोग SSL configure करते है OAuth में PLUS SSL तो आप समझो के आपकी website को कोई hacking नहीं कर सकते क्योंके जैसे SSL कर दिया यह HTTPS हो गई उससे आप पिर without certificate आप access नहीं कर सकते हैं without browser expired हुआ browser आप access नहीं कर सकते हैं अब जैसे के older browser लेके आप हमारे website को access नहीं कर सकते हैं तो सब अगर को नया browser लेके hack कर रहे तो नहीं ना देखो new browser में ज्यादा flaws ने रहते issues ने रहते अभी जब कोई चीज अपडेट हो रही है इसका मतलब उन्होंने पहले कुस्तों issues देके उन्होंने अपग्रेड किया अब जब मैं मेरी website बना रहा तो मैं उसको इस तरह से बनाऊंगा कि latest website में ऐसे तरह से काम करेंगा अब जैसे के कुछ website ऐसे होते हैं पता रहेगा Chrome में चलेंगे Firefox में नहीं चलेगा फिर कुछ website ऐसे रहते हैं इंटरनेट एक्स्पोरर आई ही पता है उस पे चलेंगे और बाकी किसी भी नहीं चलेंगे और तुम्हें पता रहेगा कि US के 90% of population they use internet explorer सबसे अलग लोग सबसे अलग लोग मतलब internet explorer आप open भी नहीं करते रहेंगे कभी सबसे रहेगो सबसे रहेगो यह दो US के 90% लोग AI use करते क्यों विकाउज उस पे पूरा भरोसा है वो लोग क्या सुचते भाई 3rd party browser हम हाती ने लगाएंगे Chrome Firefox यह सब 3rd party हो गया Chrome Google का हो गया Firefox Firefox का प्लस Google Plug-in Microsoft Edge Opera Mini यह सब 3rd party हो गया सफारी यूज करते वो लोग कुछ नहीं वो लोग AI के अलवा कुछ आती ने लगाएंगे लेकिन अभी Macbook अगर यूज कर रहे तो Apple के तो हर App के आप ट्रस्ट कर सकते हो क्योंकि इतनी security है लेकिन नॉर्मल हर कोई Apple यूज नहीं करेगा हर कोई iOS यूज नहीं करेगा Maximum जो चलते वो Windows है End user Windows ही यूज करता तो वो लोग इतने मतलब के पहले से यूज आई को स्टिकते हैं कि भाई हम यही उज करेंगे हम upgrade नहीं करेंगे तो अभी इस Office की Office से सबसे बड़ा चैलेंज है Internet Explorer को support देना क्योंकि जो libraries आते वो latest browser के लिए आप समझो कि कुछ website तुम बना रहे आप तुम्हार को Office का काम मिला आप बना लोगी लेकिन वह क्या वहां से call आएगा अरे वह हमारा ये ब्रॉजर में उपन नहीं हो रहा ऐसे दिश्यू देन यूद तो चेक फॉर दी प्लग इन अरे आई में क्या हो रहा है यह इधर हो गाए बूट्स्ट्रैप आई बहुत बख्वास चलता है इंटरनेट एक्स्प्रोलर में आपका बूट्स्ट्रैप बहुत बख्वास काम करता है अगर टैप ऐसे रहेंगे न तो ऐसे दिखेंगे अगर अगर सबसे ज्यादा तुम पूछोगे ना तो एंड्रोइड डेलोग पर को पूछने का कि जब वो कोडिंग करता है ना सबसे ज्यादा डिवास स्पेसिफिक इस्यों फेस करता है अगर अभी देखो दिस इस माइ कस्टमाइज मुवाई यह अमरे ओपिस ने कस्टमाइज करके दिया हुआ है अब जो अप इसमें चलेगा ना वो उमर सरकेस में नहीं चलेगा तो क्वाश्ट बुले तो यह कस्टम रॉम है एंड्रोइड इस ओपन सोर्स यू केन क्रियेट यवर ओन रॉम और आप इंस्टोल कर सते हो खुद का रॉम जो अपरडिंग सिस्टम में यह कस्टमाइज इस तो आप खुद से भी आप खुद का भी अपरडिंग सेंड दाल सते हैं रॉम्राइड मालब आपको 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 आजाए आप यह सब रहता है तो यह कस्टमाइज ए ऐसे enterprise आप किसने samsung nox के बारे में सुना है दाइस अपरफेक्ट अप्स्राक्शन के नोग्स nox samsung nox इक पर सर्च कर लो इस अमतलब 99% enterprise user वही फॉलोगर nox samsung nox श्रुप samsung ने प्रवाइड किया है कैसे रहता है enterprise application अलग रखते हैं और आपके application अलग रहें मतलब एक mobile उसमें एक container रहेगा जिसके अंदर application श्रिप offices के रहेंगे और भार जो भी application रहेंगे वह तुमारे रहेंगे मतलब दो Gmail login getting ना office का Gmail login अलग और तुमारा Gmail login अलग तो यह सब enterprise users रहेंगे तो यह सब enterprise users रहेंगे nox तो वह सब role based रहेंगे samsung nox is completely role based completely तो यह roles का बहुत बड़ा responsibility मतलब roles without roles there is not a single application yeah defined अभी आप e-commerce बनाते admin अलग रहेता फिर आपने देख रहेंगा उसके हाथ के नेचे कौन-कौन और भी रहते managers and all फिर billing वाला बना रहेता पे रोज रहेंगे मतलब billing वाला बना बना अलग रहेता एक account rent पा रोल अलग ही रहता e-commerce में वो त्रिफ जो payment API थे ना वही देखता फिर यूजर, customer तुम आ गए फिर और एक user अलग रहता नॉर्मल यूजर रहता कुछ-कुछ अलग रहते उनके registered user, non registered user आइसे भी रहते non registered user, you can only view not shop shop करने के सो लोग करना पड़े उसको register करना पड़ेगा यह सब चीज़ रहेता So this is all role based के बगर कोई application नहीं every देखो रहाँ, हर case में तो इसमें टोकन है क्या? मतलब, टोकन नहीं है यह एक interceptor के तरह काम करेगा मतलब, एक entry point रहेगा मेरा API call पहले उदर जाएगा एक comments रहता इसमे तो यह function रहेगा मतलब, आपके पास एक readymade class है जिसके अंदर आपको स्रिफ over ID करना है method, comments नाम का method रहता जिसके अंदर है यह clear है? board नहीं है? यह इतना ही है, मैं आपको अभी इसका architecture बहुत है board way? आप बहुत है, मैं practical नहीं लूँगा board case दूब आपको बहुत है practical आप आपको मैं इकी जगा में लूँगा आपको बता है already okay अच्छा देख़ए अब यह इसका architecture कैसे this is end user जो क्यों stress करणा तो फुसी लेकार नहीं okay, यह user है मतलब हम इसको client बोलेंगे direct direct yeah okay, this is client or end user no this will vary application to application yeah, it will vary depend करेगा क्या आपको कैसे रोल है normal e-commerce पे दो रोल है admin और user अगर आप college का बनाएगे तो principal का अलग रोल principal लगाएगा teaching का अलग रोल student का अलग रोल okay तो यह तुम्हारा end user है client है अब यहाँ पे आपके controller roll on यह नहींगा check करता कि क्या mapping हो रही whatsapp whatsapp मैप हो गया whatsapp में किसको map हो रहा login controller user controller अगर जिसको map होना है map हो गया हो ठीक है अब उसके बीच में हम यहाँ पे क्या करेंगे यह basic authentication entry point तो हर controller के लिए करता है no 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 there is only one एक ही रहेगा यह यह एक ही रहेगी class यह सारे इसको handle करेंगी okay एक ही रहेगी जब भी request आएगी यहाँ पे आएगी पहले फिर controller को जाए यहाँ पे validation होगी role based validation सब चेक होँगे और फिर इसको जाए okay okay हमारा का तुरा server का ही है हमें तो यह client से छोड़ दो client को ignore करो वो सिर्फ call कर रहा API से तो यह एक ही class होगी जहां पे entry होगी yes अब देखो पहले क्या होता था हम क्या करते थे अब इधर से control okay मैं यह abstraction बनाता हूँ पहले हम ऐसे जाते थे पहले direct controller को जाते थे अब हम जाएंगे entry के पास entry से भी रही तर आए अब इसका एक सबसे important method है comments नाम का comments जिसको आपको override करना है comments में पहला argument है http servlet request second is http servlet response और शीसरा है authentication exception okay यह आपको override करना पड़े लिखने अच्छा इसका method कुन सा है argument override करोगे तो automatically आजएग Java में आपको कोई चीज़ याद ने रहनी है everything is ready आप extends करोगे ना इसको जैसे extend करोगे automatically आजएगा method so method is comments okay okay इसका पहला parameter http servlet request okay second argument is http servlet response yes okay http HTTP servlet response B A E P आपने बनाएं कि यह है यह मैंने ने बनाएं वापा अल्रडी है B A E P of the school basic authentication entry point okay the abbreviation है क्या यह क्लास है Java की इसका नाम है basic authentication entry point yes okay authentication exception क्लास E A E P आपकी आपकी क्लास रहेगी जो यह एक्षेंज करेगी इसको okay आपकी क्लास रहेगी यह पुरा security में जा रहा है देखो हमारा J WT जो भी यह वह पुरा और यह पुरा security में जाएगा यह security का है पुरा spring security public void comments public void comments WT और arguments HTTP request HTTP सर्व healthcare है every spring boot request is a servlet request वो उसके बाद में एक हैंड-shaker servlet रहता इनीशियल सर्वलेट रहता उसको सर्वलेट और अथेंटिकेशन एक्सेप्शन का आपजेक्ट आएगा स्वलेट कंटेनर सारे कंट्रोलर को हैंडल करता आपको पता रहेगा कि जावा का कोई भी सर्वर एपीया रहता है इवन JSP आपका serverate में compile होता, पर उसके बाल में इंदर्स, class बनता होता, तो मतलब without serverate, आप server पे कुछ नहीं कर सकते, जाओगे, exception यह कचे, applet, आप applet को server पे run कर सकते, उसके अलावब कुछ नहीं, मतलब लेकिन enterprise के लिए, applet is not good, enterprise application आप बनाओगे, तो applet थोटे था यूज़ कर गया, applet is very basic server, यह बोल सकते है, application, is this clear, any doubt, मैं आपको बताता हूँ कि अब entry point तो आपने दे दिया, अब API इसको कैसे restrict करना है, उसके लिए एक annotation होता है, pre-authorized, at pre-authorized, और आप उसके अंदर has role नाम का एक keyword है, जो आप specify करोगे कि किसको देना है, मतलब कौन कौन सा API call कर सकता है, कौन नहीं कर सकता है, तो देखो, इसका pre-authorized का mechanism कैसे होता है, तो यह basic, देखो, spring security ऐसी चीज़े, एक बार configure कर लो, सारे project में same use करना है, only role based अगर आपको कुछ change करना है, तो change कर सकते हो, लेकिन यह ऐसी चीज़े, देखो, JWT token, एक ही यह, आप उसको copy करते हो, मतला आपको बार बार लिखना नहीं है न, JWT token, JWT token utils, इसने ऐसे नहीं करना है, okay, it is quan, pre authorized, yes, under at pre authorized or उसमे, आपके parameter से has roll, इस दिस क्लिर यह हो रहा है रेकॉड हो रहा है सब पुरा आजाएगा तो अब अगर समझो एक API लोगिन I want to allow that API can be called by either user or admin तो आप क्या करोगे आप आपका login controller है या फिर user controller है उसमें login का API तो कैसे रहते आपका पता है आपको Public response ना मैं इदर response लिखता हूँ Okay login समझो इसके parameters है आपने जो पास किया यह ऐसा कुछ तो है Now I want to allow this API can be called by either admin or user तो इसको करने का add pre-authorize Capital A Capital A अब double quotes में Double quotes में Has role जा इसका keyword Has role Has role Is equal to Is equal to मुझे दोनों को देना है यह तो role आपने जो नाम दे रखा है आप अगर admin रखा है आप अगर constant बना के रखने का इनके Capital A मतलब अब यह It can be anything आप admin लिखते हो It's a constant आप उसके base पे decide करो So suppose I am writing role admin और मुझे दोनों को देना है तेके Or User Role Underscore User तो इसके आपको constant बनाने पड़ेगा Yes आपको constant बनाने Role admin और Role user तो इसका मतलब ने के यह API यह दोनों के लिए authorized Pre-authorized मैंने पहले authorized कर दिया के Admin भी कॉल कर सकता है और user भी कॉल कर सकता है Is this clear no? अबर कुछ API है जिसको स्रिफ आप admin को देना चाते हो To add pre-authorized Has role is equal to role admin Done अब उसको user access करेगा तो 401 आएगा क्या आएगा 401 क्योंकि वो authorized ही नहीं है Exactly So now you got it What is what अब उसमें भी रहता है Yes, वो unauthorized अब इसमें एइसा भी रहता है Has role is equal to all underscore type All underscore type All underscore type इसका मतब सब कित Starوج जरी Is this clear no? All under All under Is this clear no? What the code is clear no? अबर जिससे आपके वाली पहे रहेंगा All underscore type All underscore type See, वोज देंगा All like that Has a할ूए रहें जरीक्त कार्ड़गा लेगे All into underscore type All under कि जरीक्त की जरीको तुमारा नावात रहेंगे अबलाभीसे रहें I know, वेलन पैसा अप्र रहेंगा एचलोआ पुए रहेंगे रहें All under अब नगा रपड़ाज में था मतलब कोई भोल भी ने सब्सक्राइब तर्था नियुक्त पढ़ा था मैं जिसको बहु चाहिए थी ओर रोड शादी कर ली तो नहीं चाहिए था अपनों क्या चाहिए आप देख लो अब खड़े बावी कि नहीं चाहिए अब यहां वाल अंडर्स को टाइब कर रहें आपके रोल ना फैंगली रोल अंडर्स को पैंगली इसे वाइबली माइब चार हम चारून के कतम हो गया आपके शादी तो सब्सक्राइब बोदर्माने आदिन अब इसमें एसे सल एड़ गरते कुछ लो थेक है मैं आपको पहले बज़ाता हूं के सल वेरिविकेशन होता के से सल वेरिविकेशन उसमें अब्सक्राइब गरते का इसमें वेरिविकेशन होता है अब यह इसको यूजका इसके पहले आता हूं अगे नाव अज्यूम यह क्लाइंट है ओके और यह है सर्वर अब यह सर्वर अच्छा फेले गार को बताता हूं कि दो टाइप के सर्टिफिकेट रहते कितने टाइप के दो टाइप के एक रहता ब्राउजर सर्टिफिकेट ब्राउजर सर्ट और एक रहता क्लाइंट सर्ट गये दा रॉजर सर्ट अब डार अनदर वने इस क्लाइंट सर्ट अचा एवरी मुपाइल कोई भी डिवाइस रहना है तो हर किसी के मोबाइल में सर्टिफिकेट होने ही चाहिए ऑधरोइस आपका प्रोम खुलता ही नहीं है मुबाएल में सर्टिपेट इन्सटॉल्ड रहते हैं कि आप क्या होता है यगर सर्वर देखो कुछ server open रहते और कुछ server CA sign रहते अचा CA sign का मतलब क्या कि आप समझो एक site है SDFC का assume करो SDFC का website है okay SDFC का website है assume करो आप वो किसी को भी allow नहीं करेगा definite है कि अगर इसने किसी को भी allow किया तो यहाँ पे flooding भी होगा या तो फिर man in the middle attack हो सकता है कुछ भी हो सकता है now what exactly it does यह क्या करता है एक authority के पास जाता है क्या authority जैसे के Google का PEM authority okay एक global CA cert यह authorities है यह मतलब already authorized बैटे हुए अब reserve bank का एक खुद का अलग authority होगा यह लोग है ना एक key tool generate करते है और खुद का sign करते digital signature सुनाएग अभी तो यह क्या करते है यह क्या करेगा यह जाएगा एक बंदे के पास जो के already एक well security वाला बंदा है यह लोग कोर्स करके बैटे हुए रहते के बाई मेरा sign किया हुए certificate लो कभी भी आपको यह नहीं होगा इश्यू नहीं आए तो ऐसे well-known authentication server से जैसे के google का पै में global search करके एक अच्छा एक devices में रहेंगे आपको दिगा तो बोसर ऐसे certificate कैस में रहेँगा अकर प्रड़ ड्लकी रहेंगी क्या बटतरह है या बटतरहिगा नई नई आपको सभी के इसमें होने ही चाहिए ऐसा हुई ने सकता के नहीं है certificate इसका मैं ड़पा certificate ब्लट रहाँ होटेशन सभी के इसमें होने चाहिए बोडियर एप्सेटिए नियुका अद पर शिर्टिकेत अगों नियुका अगोशनेस आधिक्तिक्तिक्टे से यह साइन किये हुए देखो अब एक चेम्बर्स ओपमर्स रूट इनोंने प्रूजल एटीमें कम्प्लीप लावाई साइं करनी का एक हेफ ग्लोबल चेमबर साइं रूट उसके बाद में हमें यहां पर बार मिलेगे भुछ सा ग्लोबल का यह सब कर दो क्या है अगर आख कर दो तो ब्रॉजर में इस्युस आएंगे वो तंबह कर दो कुछ नहीं कहा है सेकुरिटी में जाओ अच्छूरितने जाने कि एक मिल अधिकलों तेसे इस से इसलेटिस्टिञ सिर्थ इसलेटिस्टिर सैटिनसमे जाने कि कրन LIKE के सीस्टम में आए like इस किले संटार्णे बीधे, मारत पर हमाँ निए बागा जै द मैं आंदे सेक्रीटी किले सेक्रीटी और खोल्पिक, इदर रगहे आडवान्स में जले एंक्रीप्शन और देच्छिल इदर रे सब्सक्रेट लेट एको मैं नहीं तो में रहेंगा इसलिगे on me. मेरा सार का मेरा थास का मन पहरा हमाने सो दिखा. तुटु है कि एणा gallery मुझा gallery मैं थे. पर प्रॉनर शेकर सबने सब्स दिखेट थिए उगा. इसलिगा है? अचिसलिगो त्रस्ट इसलिगे है . यह ग्लोबल सबसे बेस्ट उतराइज लिए मतावा रिजर्व एंग इससे ही साइंड तो यहां देखो वोटैटी का भी सर्टिफिकेट है आपका अगर आप इसका भी अनिंस्टाल करते हो मैं क्लिक करके इसको अनिंस्टेबल कर सकता हूं यह देखो तो अब इसने क्या किया है यह कोई तो एक ऑथनिक ऑथराइज एक कंपनी है उसके पास से सर्टिफिकेट खरीदा आप इसने एक सर्टिफिकेट खरीदा आप अच्छा यह सर्ट में दो चीज़े रहती एक रहती प्राइबट की एक रहती पबलीक की आरे से लगाता आरी से डाइप इसके पास एक प्राइवेट की रहती और एक पबलीक की रहती अब जब क्लाइट जो है यह एकसेस कर रहा है समझोगे client है अब HDFC सभी के लिए allowed है कोई भी open कर सकता है न everyone can open the HDFC site ऐसा नहीं कि भाई ओमर सर नहीं open कर सकते है मैं कर सकता हूँ ऐसे नहीं तो ना समझो मैंने HDFC के site को hit किया सबसे पहले इसके browser में client अब यह मैंने क्या बला या तो browser है या तो client है mobile में भी आपके मिलेंगे अचा अब इसने क्या किया एक certificate इसको server के पास से आया मतलब इसने server को certificate send किया token के जैसा मतलब एक token के जैसा इसका cert का detail गया अब अगर तो यह particular जिसको hit कर रहा है उसी का certificate send करेगा अब इसने certificate send कर दिया अगर match नहीं होगा इसका मतलब यह कोई तो अलग client लेकर आया है यह S-S वालग client लेकर है यह HTTPS नहीं है यह तो फिर इसने खुस्तो कर रहा है something he is doing खुस्तो यह ऐसा कर रहा है जिसके वज़े से cert match नहीं होगा तो यह block कर देगा block कर देगा अच्छा कभी कभी आपको exception आते देगो अब उस तो ऐसा exception आता फिर आप accept and continue करते नीचे आता देगो एक्दम नीचे scroll करने का accept and continue क्या वज़ते आप जाने जो इगनोर करो okay so it is like this लिकिन SDFC यहापे नहीं करने को मैं वो cookies को नहीं करता अच्छा अगर आपकी कोई ऐसी site है जो आपको exception दिखा रहे security exception आया तो कभी भी वो site को visit नहीं करने लोग क्या करते continue and continue बोलते मतला वो एक token आता उसको accept करते और continue कर देते that is very wrong method मतला आप गलत चीज़ कर रहे वो क्या कर सकता है पता है क्या आपके पूरे browser को read करके आपके पूरे stored password को get कर सकता है पता है ना browser में password stored रहते जिसको आप देख सकते easily आप भी देख सकते हो अगर मैंने save as नहीं किया होगा तो मतलब save as पास्वर्ट अगर नहीं किया रहेगा तो नहीं होगी तो नहीं होगी लेकिन फिर भी cash रहते है browser का अशर पर यह सारा जो है अब वो तो कुछ भी करता ना आपने क्या वालो ऐसा ही ना once it is on client side अब उसने security दिया है आपको whenever you are accepting something वो पहले आपको instruction देता है आपने बढ़ते हो आपने आपने कुछ software इस्टॉल किये कोई तो बला ना मैं के आप पढ़ते नहीं हो और आप क्या करते है accept करते हो और हो क्या but अगर आप terms and conditions देखोगे तो आप कभी accept ही नहीं करोगे कोई site का accept नहीं करोगे अब commonly Paytm का जब install गया आप लोगोने Paytm का आप मेरा clearly बोलता है if there is loss of any token but if there is loss of any money from your account Paytm is not responsible for it even Google Pay का भी ही है same है अगर आपके account में fraud होता है समझाओ आपने Paytm से कुछ किया और fraud हो गया तो आप कई पर भी जाने सकते आप वो यह बुलता है कि हमने हमारे पुरी पोशिश किये security देने की चिला ख़ल को यसा निकला 30 मार ख़ल तो हम कुछ नहीं कर सकते तो यह चीज़ बैंक के साथ भी रही getting ना अभी बीच में एक यह आया था रेंजर एक रेंजर किसने चाइना वालों ने वो क्या करते थे आपके डिवाइस पर कॉल करेंगे मोबाइल पर आपका मोबाइल बंद अब आपका स्थीम उनके इसमें अक्टिवेटेड़ होगा खतम आपका पूरा बंद हो गया आप क्या करेंगे वो सब तुमारे डिवाइल दालेंगे OTP उनको आएगा अरो एकसिस करेंगे तो अपने को call accept नहीं करना है ऐसे कुछ numbers है जिनका call accept नहीं करना है ओके तो फर्स्टिंगी सबसे इंपोर्टन बात यादे चाइना का अगर number आता है तो कभी भी आपको चाइना का प्लस plus care plus care plus plus one one zero or something मुझे इतना नहीं पता देख लो आपके one four zero से पाल मुझे one four zero तो कुछ ऐसे countries के code है जिनको आप receive नहीं करोगे एक Brazil दूसरा China plus nine two पाकिस्ता Pakistan है कै मुझे नहीं पता India plus nine one तो Brazil, China और और कोई तो country है वहाँ के call कभी receive नहीं करने को यह सब वह यह सब कह रहते यह लोग क्या करते certs को break करके अंगर आते मेरे अगर coffee आरी बाजिल से तो पर अब आपको पता आपको पता होना चाहिए तो वही तो गलती होती ना नॉर्मल ही तो देखा fraud होते ही क्यों है कोई ना कोई तो बलती कर बढ़ता ही अब बीच में एक news थी एक industrialist को एक call आया उसका mobile बंद हो गया उसके सारे calls वह उनके mobile पर जाने लगे और लोग ने OTP get किया और पूर account खाली So this is the case मतलब के अगर आपका server या फिर कुछ properly secured नहीं अच्छा आपको यह भी पता रहेगा Google के 7 layer of security है Gmail को hack करने के लिए 7 layer of security layer को break करना पड़ेगा एक बंदे ने 6 layer break किया अलरड़ी Gmail ने खुद उसको बोला था Google ने खुद बोला था कि आपको यह करके दिखाना है Hacker इता हो तो उसने 6 layer break किया 7th layer तर जाई नहीं पाया मतलब के Gmail को hack करना सबसे tough है Facebook भी वह ऐसा है Facebook भी वह ऐसा है But Gmail is very very secure कि वह खुद के certificate यूज करता पहले तो Geo certs उसके ऐसे बहुत है तो इस दिस क्लियर नौ आप समझ भाया है तो यह हमको प्रैक्टिकली करता है कि आपना यह करना है प्रैक्टिकली करता है हम सेल्प साइंड बनाईगे हमारे कुद के बनाईगे तो क्या होता है अब नेट पे सर्च करोगे ना वा तो क्रियेट सेल्प साइंड इस अब को आजएगा कमांड से सर्फ जावा के certificate बच जाता है अचा देखो जब क्लाइंट हीट करेगा SDFC को तो यह सर्ट इसका ब्राउजर ही ब्राउजर से सर्ट जाएंगे अब यह सर्ट यह और यह सर्ट मैच होगी कि यह वैलिड क्लाइंट है या नहीं क्लाइंट मैच करने के लिए fingerprint होता है fingerprint अगर मैच हो रहा है तो आगे continue पर क्या बढ़कर क्या बढ़कर अब जो एक नगा ने रिख लेते हैं तो आपी इसमें इसमें यह होगा कि आप हो कि अवर्था मतलब मैं आपको जिस्ट कर ना यह कैसे वह रहता है सर्डिपिकेट इसा थोड़ा पढ़ लोग फिर में कल गाणने लुगा है तीक है ना चलेगा ना, चलेगा, पिक अभी मुझे पॉल आ रहे है, अब को अपीस काम ही है, अपीस का तो काम ही है, और फ्रेंड का भी सेट अप करके जाए है